नमस्कार, Correspondent टीवी में आपका स्वागत है। मेरे साथ हैं Raghuraj Pratap Singh उर्फ RAJA BHAYYA, KUNDA विधानसभा क्षेत्र से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। राजा साहब, पांच बार आप चुनाव जीत चुके हैं, छठी बार फिर निर्दलीय के तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं, इसकी कोई खास वजह, निर्दलीय ही चुनाव लड़ते हैं?
जी, शुरुआत निर्दलीय के रूप में करी थी और तब से चले आ रहे हैं, कोई खास वजह नहीं है।
हम Correspondent टीवी पश्चिमी UTTAR PARDESH गया, जाति पर संप्रदाय पर चुनाव रहा, फिर रोहिलखंड गया, मुद्दों की कहीं बात नहीं। जब हम KUNDA में आए तो यहाँ तो मुद्दे ही नहीं दिखाई दे रहे हैं, ना चुनावी शोर है ना पोस्टर है, क्या वजह है, कैसे चुनाव लड़ा जाए?
आ, बिल्कुल मुद्दे हैं और मुद्दा एकदम स्पष्ट है। मुद्दा विकास है, मुद्दा सड़कें हैं, मुद्दा बिजली है, मुद्दा पानी है और इसके साथ साथ मुद्दा जनप्रतिनिधि की उपस्थिति भी है। तो बिजली, पानी, सड़क में हमारा क्षेत्र अन्य क्षेत्रों से आगे है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने बहुत सड़कों के लिए पैसा दिया है, नहरों में पानी आ रहा है, सूर्यास्त के साथ ही बिजली आ जाती है और इसके साथ ही जनप्रतिनिधि के रूप में मैं सदैव उपस्थित रहता हूं, उपलब्ध रहता हूं जनता के लिए। तो ये मुद्दे हैं।
SAMAJWADI PARTY ने आपको समर्थन दिया है, CONGRESS ने समर्थन दिया है, आप मुलायम सिंह को बुलाना चाहेंगे, AKHILESH YADAV को बुलाना चाहेंगे या फिर राहुल गांधी को बुलाना चाहेंगे स्टार प्रचार के रूप में, या फिर राजा ही काफी है?
नहीं, देखिए, इस समय माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय नेताजी पूरी तरह से प्रचार में लगे हुए हैं, राहुल जी भी प्रचार में लगे हुए हैं और माननीय मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम है ज़िले में एक कार्यक्रम, और इतना उन्होंने दिया है हमारे ज़िले को और पूरे प्रदेश में इतनी योजनाएं लागू की हैं कि एक ज़िले में एक कार्यक्रम उनका पर्याप्त है पूरे। और अभी समयाभाव के कारण, नहीं तो मैं बिल्कुल चाहता कि वो आएँ, लेकिन समयाभाव के कारण ये संभव नहीं हो पा रहा कि वो हर एक विधानसभा में जाएं। अगर ऐसा होता है तो बिल्कुल मैं चाहूँगा मुख्यमंत्री जी को।
विकास की बात आप कर रहे हैं, लेकिन BJP कानून व्यवस्था का मुद्दा उठा रही है, चाहे प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री जी तो थानों की भी बात कर रहे हैं, अमित शाह कह रहे हैं कि कानून व्यवस्था पूरी तरह से बिगड़ गई है। आपको क्या लगता है, कानून व्यवस्था का ही मुद्दा हो रहा है या विकास पे ही बात हो रही है?
ऐतिहासिक काम हुए हैं इस सरकार में, चाहे वो 102 नंबर, 108 नंबर एम्बुलेंस हो, डायल 100 पुलिस सेवा हो, कई चीज़ें हैं। समय कम पड़ जाएगा अगर बताने लगे। यहाँ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि इतना बड़ा स्टेट है, दूसरे स्टेट से जब आप तुलना करें तो उस उस अनुपात में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा अपराध नहीं है UTTAR PARDESH में। हाँ, लेकिन UTTAR PARDESH में हुए अपराध हाईलाइट ज़्यादा होते हैं, वो चर्चा में ज़्यादा आते हैं।
और सरकार की इच्छा शक्ति इससे दिखती है कि वो अपराध के बाद किस तरह से उसका उसको डील करती है, उस पर कार्रवाई करती है। तो अपराध कम ज़रूर किए जा सकते हैं, कम हुए हैं, और अपराध होने के बाद, गंभीर अपराध होने के बाद अपराधियों के साथ कड़ी कार्रवाई भी हुई है।
आप तो ये निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, क्या तस्वीर उभर कर आ रही है? बताया जा रहा है कि त्रिशंकु विधानसभा फिर बनने जा रही है, आपको क्या लगता है?
जी नहीं, हमारा ऐसा नहीं मानना है। मैं मानता हूं कि SAMAJWADI PARTY की सरकार बनने जा रही है।
एक आखिरी सवाल है, आपकी छवि को लेकर बार बार सवाल उठते रहे हैं, आप चर्चा में हमेशा रहे हैं, कभी अब लगता है कि आप विकास की बात करें कि इस छवि को तोड़ा जाए?
नहीं, हम सिर्फ ये कहेंगे कि आप लोग के या मीडिया के जो हमारे साथी हैं, उनको अब ज़रूरत है कि बहुत दिन हो गए जहाँ से हम निर्वाचित होते हैं, जहाँ के हम रहने वाले हैं, वहाँ के लोगों से आकर के बात करें और उस हिसाब से हमारी छवि का आकलन करें, उसी हिसाब से छवि दिखाएं।
तो सीधा रघुराज प्रताप उर्फ RAJA BHAYYA कह रहे हैं कि अब ये जनता को तय करना है और खासकर जो मीडिया है उसको तय करना है, लेकिन वो विकास के नाम पर ही चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव जीतने का दावा कर रहे हैं। आप देखते रहिए Correspondent टीवी।